नमश्कार दोस्तों मैं निदी सिंग दफेक्ट टाई में आपका स्वागत करती हूँ जानेंगे अखिर क्या है देरा सच्चा सोदा के प्रमुक्सन डॉक्टर गुर्मी तराम नहीं सिंजे सका सच्च नमश्कार मैं कि अन्तिमा कब से आरे हो अप डेरे के इंतर देरा चोदा साल होगे मैंक कैसा माहूल देखा आयों सबकुसमने अच्छा ही देखा है मगर संथ जी पे काफी औरोप लगाए गए हैं लोग नाम खराब कर रहे हैं आखिर क्या कारण जय जिस जवाने में घुबवांगा क्या कारणा है उसका रूप ही लगता है जुग जवग में सचाई कज जवाना ही नहीं रहा है कि हमारे पिता जी यतना अच्छे काश्फा काम खूनदान के जव्म 55 कश बहले जिए बच्छे इनसान वन उधर मसाला में उधर सब बच्चों पढ़ाते हैं, स्कूल भी, सारा कुछ है, पर हमारे पिताजी अतना भिलाएक काम करते हैं, इतने लाखों बच्चे हैं इनके लिए, तब ही आज सरकान ने इतनी रूप लगा रखी हैं, कोई सुनवाई हमारे पिताजी के ने, मैं लाखु बच्चों मान कईवं बाधान हमारे जैसे समाज में अभी नहीं तो तो फर्क पढ। रहा है समाज पर इससका संत जी के ना होनेका। पर कि कोई नहीं पर रहा है पर पिता जी होते दो गंटे गंटे संसंग भी करते अच्छी भला बुरन अच्छी भलाई की बात बताते हैं सब को ग्यान होता सै बच्चे रो रहे हैं मालिक के बिना सद्गुर दाता अभी याए कब आएंगे जल्दी याएं हमारे सब के गरीब को कपड़े, लचते किछी भी खाने पीने के कोई भी तकलीफ है हमारे सद्गूर सबको ध्यान देपे सबको रहमmen बरसते हैं सबको अपने हाथ से खिलाते हैं सब स्वैवतार भाई सब जिसे पिता जी कहते हैं वह इसे रहम करम से सब सेवदार करते हैं सब उनके बच्चे हैं सबको मालिक झालिक प्यारा है आज समाज में संथ जी को आना चाहिए लगता है आपको हाँ आना चाहिए अज भी आजा है कल भी आज है जिस सद्गूर हमारे उनको रह्मो करम के पिता जी के bapt alleen सरकार से क्या पील करो गो सरकार से यही कहना है कि हमारे पिता जी आज कल जैसे ही जल्दी हो सके वैसे हमारे पिता जी आ जा लेकि सरकार ही सुनी ही नहीं रहा है भला बुरा कोई ही जबाना ही नहीं रहा सरकार क्या समझे सरकार हमारे लिए कुछ नहीं है हमारे सब कुछ हमारे पिता जी ही है हमको पिता जी ही चाहिए, कोई इंसाप नहीं है इस जबाने में